Welcome every one of you in the learning of how income from house property. हमारा जो टॉपिक्स वन बाय वन हम सीख रहे हैं इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी की कैलकुलेशन में, सबसे पहले हमने ग्रॉस एनुअल वैल्यू सीखा हुआ है, फिर इसके बाद हमने नेट एनुअल वैल्यू सीखा हुआ है, राइट। ग्रॉस एनुअल वैल्यू हमने दोनों मेथड से सीखा हुआ है, रेंट कंट्रोल एक्ट एप्लीकेबल है या नॉट एप्लीकेबल है। फिर ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से लोकल टैक्सेस घटाकर नेट एनुअल वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं हमने सीखा हुआ है प्रीसीडिंग लेक्चर में। फिर नेट एनुअल वैल्यू के बाद आपकी जो deduction आती है अंडर सेक्शन 24, उसमें दो deduction हम लोगों ने सीखनी है। एक स्टैंडर्ड deduction जो नेट एनुअल वैल्यू का 30% होती है, दूसरी INTEREST ON LOAN जो कि आज का हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करेंगे हम। उससे पहले एक बार और मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा जो फॉर्मेट है वो आपका हाउस प्रॉपर्टी आपने अपने, अ, खुद के रहने के लिए यूज़ किया तो क्या होगा TAXABLE INCOME निकालने का, और हाउस प्रॉपर्टी अगर आपने किराए पर उठाई है तो TAXABLE INCOME कैसे निकलेगी, और बिजनेस में यूज़ किए तो कैसे निकलेगी। एक बार शॉर्ट में रिवाइज करते हुए चल रहा हूँ। हाउस प्रॉपर्टी अगर आपने किराए पर उठाई तो फिर हम क्या करते हैं साहब, जो भी हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू है उसमें से हम म्यूनिसिपल टैक्सेस या लोकल टैक्सेस जो भी म्यूनिसिपलिटी को देने हैं वो घटा देते हैं। इससे रिलेटेड पूरी बात कि ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैसे निकलता है हम पुराने लेक्चर्स में बहुत ढंग से सीख चुके हैं, उनको दोबारा रिवीजन के लिए आप देख सकते हो बार बार। तो gross annual value minus municipal taxes, net annual value, NAV stand it is in short, right. फिर इसमें से हमें दो deduction घटानी होती है, एक स्टैंडर्ड deduction जो नेट एनुअल वैल्यू पे निकलती है thirty percent, thirty percent of NAV, और दूसरी deduction जो हम घटाते हैं वो आपकी होती है INTEREST ON LOAN की। और INTEREST ON LOAN कौन सा मिलता है, जो भी आपने हाउस को खरीदने, बनवाने या फिर रिपेयर कराने के लिए लिया है, राइट। ये let out के लिए फॉर्मेट हम यूज़ करते हैं। और अगर आपने खुद, अ, खुद के रहने के लिए थ्रू आउट द ईयर उस प्रॉपर्टी को यूज़ किया तो हमारी नेट एनुअल वैल्यू निल हो जाती है। और फिर इसमें से हम लोग केवल INTEREST ON LOAN की deduction लेस करते हैं और आंसर हमारा माइनस में आता है, जिसको हम बोलते हैं लॉस फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, ठीक है। अगर हाउस प्रॉपर्टी आपने अपने खुद के बिजनेस या प्रोफेशन में यूज़ की है तो फिर हमारी TAXABLE INCOME ही निल हो जाती है। क्लियर? ये सारी बातें हमने अभी तक सीखी हुई हैं। अब इसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हैं कि साहब, क्योंकि आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा INTEREST ON LOAN है, ये सब नहीं है, ये सब हम पहले कवर कर चुके हैं। तो INTEREST ON LOAN is the most important topic to be discussed today onwards. तो देखिए INTEREST ON LOAN से रिलेटेड बात हम करेंगे एक एक करके सारी पूरी ढंग से, और हर बात को ढंग से सुनना है, समझना है, याद रखना है कि कैसे हम INTEREST ON LOAN को कैलकुलेट करते हैं और कैसे इसका deduction हमें मिलता है। तो अगर मैं INTEREST ON LOAN की बात करूं, INTEREST ON LOAN, ये आपकी जो है इंपॉर्टेंट deduction है under section 24 subsection B of income tax act 1961। Clear? ये इनकम फ्रॉम house property के अंदर ही मिलती है आपको। Clear? Income from house property के चैप्टर के अंदर ही ये deduction मिलती है, बहुत ध्यान से समझना। और ये बैकबोन है इस चैप्टर की, ये लास्ट पॉइंट है इस चैप्टर का। ढंग से यदि इसको सीख लिया एक बार में फिर दिमाग से निकलती नहीं है, और इसके बाद में ये चैप्टर कम टू क्लोज, इस चैप्टर में कुछ बचता नहीं है। अगर कोई चीज़ इस चैप्टर में बच्चों को परेशान करती है इससे रिलेटेड प्रॉब्लम सोल्व करने में, तो जो भी problems related to interest on loan है उसी से रिलेटेड कंफ्यूजन होती है, तो इसको ढंग से सुन लीजिए। देखिए, INTEREST ON LOAN का deduction किसी भी हाउस ओनर को, लैंडलॉर्ड को केवल तब मिलता है जब उसने कोई लोन उस house property के लिए लिया है, जिस house property का असेसमेंट हो रहा है उस house property के लिए लोन लिया है, और वो लोन या तो उस house property को खरीदने के लिए लिया है, या फिर उस house property को बनवाने के लिए लिया है, या फिर उस house property को रिपेयर कराने के लिए, या फिर रिन्यूअल कराने के लिए। मतलब पुराना खंडर खरीद लिया, तोड़वा के दोबारा बना दिया। तो आपको याद रहे इसलिए मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में कि interest on loan related to house property और लोन का जो पर्पज़ है वो बहुत ज़रूरी है ढंग से समझना। जो पर्पज़ लोन का होना चाहिए, या तो उसको house property को purchase करने के लिए लिया है आपने, या फिर आपने उसको construction कराने के लिए लिया है, या फिर उस house property का रिपेयर और रिन्यूअल कराने के लिए लिया है। बहुत ढंग से समझना, आज सारी बातें बहुत, अ, क्लियर कट होंगी। तो अब यहाँ पर INTEREST ON LOAN की जो deduction हम कैलकुलेट करना सीखते हैं वो दो सिचुएशन में सीखते हैं। अगर house property आपने किराए पर उठाई, अगर house property आपने खुद के रहने के लिए यूज की, सेल्फ occupied बोलते हैं इसको। अगर house property आपने किराए पर उठाई या फिर house property आपने खुद के रहने के लिए यूज की, तो फिर हमारा INTEREST ON LOAN का deduction कैसे कैलकुलेट होगा ये देखिए। इसका एक फॉर्मूला होता है, full of the previous year, short में पी वाई लिख रहा हूँ, plus one upon five of pre construction period.
नोट करते हुए चलेंगे साथ में। One upon five of pre construction period. अगर हाउस PROPERTY आपने किराए पर उठाई है तो ये जो टोटल अमाउंट आया है ये पूरा DEDUCTION आपको मिलेगा। Total shall be allowed as DEDUCTION, पूरे का आपको DEDUCTION मिलने वाला है। अच्छा, अगर हाउस PROPERTY आपने खुद के रहने के लिए यूज की है तो फिर ये कैलकुलेशन तो ऐसे ही होगी, full of the previous year plus one upon five of pre construction period लिख देता हूँ। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड को शॉर्ट में पीसीपी लिख दिया है मैंने। इसके टोटल अमाउंट को आपको कंपेयर करना पड़ेगा, लिमिट हो जाएगी वहां पर। केवल ये लिमिट अप्लाई होती है सेल्फ OCCUPIED के केस में। तीस हजार रुपये या दो लाख रुपए, दोनों में से एक लिमिट लगेगी, रुपीज थर्टी थाउजेंड या फिर रुपीज टू लाख। अब बात ये आ रही है कि थर्टी थाउजेंड की लिमिट कब लगेगी और दो लाख रुपए की लिमिट कब लगेगी। अगर if loan taken before April 1 1999 या फिर आपने लोन लिया है ऑन और आफ्टर अप्रैल 1 1999, अगर आपने लोन लिया है एक अप्रैल 1999 से पहले और मकान को प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस ईयर हमारा उन्नीस बीस है, असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस के लिए हम सवाल सोल्व कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो अगर मकान को आपने प्रीवियस ईयर में खुद के रहने के लिए यूज़ किया है तो जो INTEREST ON LOAN की DEDUCTION है उसकी लिमिट है तीस हज़ार रुपये। और अगर लोन आपने एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को लिया है या उसके बाद लिया है तो फिर INTEREST ON LOAN की DEDUCTION की लिमिट है दो लाख रुपए। क्लियर? अब यहाँ थोड़ी बातें इंपॉर्टेंट हैं, ढंग से सुनते समझने चलना। अब ये जो पीसीपी लिखा हुआ है प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, इसका क्या फंडा है? प्रीवियस ईयर तो बात समझ में आ गई कि साहब प्रीवियस ईयर के प्रीवियस ईयर के स्टार्टिंग से एंड तक जितना भी अमाउंट लोन का ड्यू रहा होगा उस पर प्रीवियस ईयर का ब्याज कैलकुलेट होगा।
लेकिन प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड क्या होता है? This is the most important thing to understand कि साहब प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड क्या होता है। वैसे तो नाम से समझ में आ रहा है प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड मतलब कंस्ट्रक्शन के से पहले के पीरियड की बात कर रहे होंगे, लेकिन आ, ऐसा नहीं है। इसका प्रॉपर एक डेफिनेशन है जिस हिसाब से ये बात समझनी है हमने। तो मैंने इस बात को समझाने के लिए एक डेफिनेशन बनाई हुई है कि देखिए प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड हम किसे कहते हैं। Preconstruction period the is the period from period from loan date to thirty first March, thirty first March immediately preceding the date of construction completed. दोबारा सुन लीजिए, प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड वो पीरियड होता है जो लोन लेने की डेट से स्टार्ट होता है और 31 मार्च तक का होता है। वो 31 मार्च कौन सी होती है? कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट से जस्ट पहले वाली होती है, राइट। एग्जाम्पल देके समझाते हैं। मान लीजिए आपने लोन लिया प्रॉपर्टी को कंस्ट्रक्शन कराने के लिए, loan taken for construction on, uh, July 1 2014, right, and construction completed on 30th June 2017, right. तो ये देखते हैं फॉर्मूला कैसे हमारा इसमें प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड को डिटरमाइन करने में लागू होगा। लोन कब लिया? 1 जुलाई 2014 को। तो लोन की डेट क्या हो गई? 1 जुलाई 2014, राइट। यहां से मुझे क्या चाहिए? 31 मार्च चाहिए। कौन सा वाला चाहिए? कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट से पहले वाला। कंस्ट्रक्शन कब कंप्लीट हुआ? 30 जून 2017 को। इससे पहले का 31 मार्च कौन सा होगा? 31 मार्च 2017।
सत्रह।
भाई जून 17 है ना, उससे पहले मार्च 17 ही आएगा।
तो देख लो आप, एक जुलाई 2014 से 31 मार्च 2017 तक का टाइम हो गया। लिख देता हूँ, पीरियड फ्रॉम एक जुलाई 14 टू थर्टी फर्स्ट मार्च 17। ये कितना टाइम हुआ, इसको कैलकुलेट करो एग्जैक्टली। सिक्स मंथ तो दिसंबर तक रह गए यहाँ पर, और पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह कैलेंडर ईयर पूरा है, 2016 कैलेंडर ईयर पूरा है, तो 12 और 12 24 और 6 30 और 3 33 महीने हो गए, 33 मंथ्स। क्लियर? कितने महीने हो गए? 33 मंथ्स। दोबारा सुन लो भाई, 2014 में कैलेंडर ईयर में 6 महीने, 15 पूरा है हमारे पास, 14 में 6 महीने, 15 पूरा है, 16 पूरा है और 17 में 3 महीने, टोटल 33 मंथ्स हो गए। Clear? This is the pre construction period. अब बात यह है कि इस प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट का benefit one upon five, one upon five, one upon five करके 5 साल में मिलता है। और वो 5 साल कौन से होते हैं, ध्यान से सुनना। वो 5 साल कौन से होते हैं? वो 5 साल होते हैं जिस डेट में कंस्ट्रक्ट, जिस ईयर में आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है, वो फाइनेंशियल ईयर पूरा छोड़ना पड़ेगा आपको। जैसे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कब हुआ है इसमें, इकतीस, तीस जून 17 को, तो ये वाला फाइनेंशियल ईयर कब कंप्लीट होगा जाके, 31 मार्च 18 को, 31 मार्च 18 को, 31 मार्च 18 को कंप्लीट होगा। तो वहाँ से आप 5 साल काउंट करोगे, राइट? वहाँ से 5 साल काउंट करोगे, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22 और 22 23। अगर आपका असेसमेंट ईयर इन 5 साल में से कोई सा भी होगा तो फिर आपकी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट कंसीडर होगी, ठीक है, अदरवाइज नहीं होगी। अब जैसे हमारा असेसमेंट ईयर तो 20-21 है, इसके अंदर आ रहा है, तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट यहाँ पे कंसीडर होगी। अच्छा एक बात सुनो कि अगर मैं इस डेट को 30 जून 2017 से चेंज करके मैं कर दूँ अगर 31 मार्च 17, कि मेरा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया 31 मार्च 17 को, ध्यान देना बात पे, पूरी बात चेंज हो जाएगी अभी। भाई मैंने आपसे कहा कि मेरा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ कब, 31 मार्च 17। I am changing the situation of the question, right. तो लोन की डेट तो वही है 1 जुलाई 14 से मुझे थर्टी फर्स्ट मार्च चाहिए कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने वाली डेट से जस्ट पहले का। तो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ 31 मार्च 17 को, तो उससे पहले का थर्टी फर्स्ट मार्च कौन सा होगा, 16 होगा। दिस इज द पॉइंट।
where student get stuck, right. तो आपको परेशानी ना हो इसलिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया जून का, एक लिया मार्च का। जून का लिया तो मार्च सत्रह ही बैठेगा और मार्च सत्रह का लिया तो उससे पहले जाएगा, क्योंकि मार्च अब उससे पहले एक साल पहले आएगा, इकतीस मार्च सोलह तक का प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा, राइट। तो इकतीस मार्च सत्रह में अगर कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ तो पाँच साल कहाँ से होंगे? पाँच साल यहीं से होंगे, क्योंकि ये वाला फाइनेंशियल ईयर तो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने वाला पहले ही खत्म है। फिर रहेगा सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस, इक्कीस बाईस तक चलेगा वो पाँच साल, ठीक है। अच्छा, एक बात और जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर, ये जो INTEREST ON LOAN की लिमिट है सेल्फ OCCUPIED के केस में है, ठीक है, और ये तीस हजार रुपये की लिमिट के बारे में एक एक्सेप्शन है, अपवाद है कि साहब लोन चाहे आपने बाद में भी क्यों ना लिया हो, एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले लिया है तो, तो फिर ये है ही तीस हजार रुपये की लिमिट। लेकिन एक, अ, अ, कुछ एक्सेप्शन है कि आपने लोन चाहे एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद ही क्यों ना लिया हो, अगर रिपेयर के लिए लिया है, काय के लिए लिया है? रिपेयर के लिए लिया है, तो मैं लिख देता हूं एक्सेप्शन। एक्सेप्शन अगर आपने काय के लिए लिया है? रिपेयर के लिए। अगर आपका जो है कंस्ट्रक्शन पांच साल में कंप्लीट नहीं हो रहा है, लोन लेने की डेट से पांच साल में कंस्ट्रक्शन आपका कंप्लीट नहीं हो रहा है, एक तो बात हो गई रिपेयर और दूसरा कंस्ट्रक्शन आपका पांच साल में कंप्लीट नहीं हो रहा है, क्लियर। तो फिर आपने लोन कभी भी लिया हो, चाहे एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले चाहे अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद, एक्स जो आपकी लिमिट है वो तीस हजार रुपये ही रहने वाली है। Limit shall be thirty thousand even if loan taken after April one nineteen ninety nine. कौन सी कंडीशन में? सेल्फ OCCUPIED की कंडीशन में। रिपेयर के लिए लिमिट हमारी तीस हजार ही रहनी है, कंस्ट्रक्शन पांच साल में कंप्लीट नहीं हो रहा लोन लेने के वाले फाइनेंशियल ईयर से, राइट। तो लोन लेने वाले ईयर के बाद से अगर पांच फाइनेंशियल ईयर में आपका कंप्लीट नहीं हो रहा कंस्ट्रक्शन, तो फिर आपकी लिमिट तीस हजार ही रहेगी, ठीक है। चलिए इस बात को समझाने के लिए हमने एक सवाल बनाया हुआ है बढ़िया सुंदर, उसको सोल्व करेंगे। क्लियर? हम ध्यान में रखेंगे कि साहब सेल्फ OCCUPIED के लिए ये नियम लगेगा, let out के लिए ये नियम लगेगा, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड ये है, ठीक है। बोर्ड पे मैंने आपके लिए सवाल पहले ही मैनेज करके रखा हुआ है, तो उसको आप देखिए। तो दी हुई इंफॉर्मेशन को, सवाल की को हम कैसे यूज़ करेंगे इसके अंदर, ये हमारा सेल्फ OCCUPIED से रिलेटेड सवाल है, पूरी जानकारी इसके अंदर है और उसको हम यूज़ करते हुए कैसे इस पूरे सवाल को सोल्व करेंगे ध्यान से देखिए।
क्वेश्चन यहाँ पर है डॉक्टर ए के शर्मा, देखिए owns a house at Mumbai, इनका मुंबई में एक मकान है बहुत बढ़िया सुंदर, जुहू बीच पे, राइट। तो उससे रिलेटेड जानकारी यहाँ पर है। उसका म्युनिसिपल वैल्यू दिया हुआ है तीस हज़ार रुपये, फेयर रेंट दिया हुआ है छब्बीस हज़ार रुपये। Clear? Rent control act applicable नहीं है। अगर रेंट कंट्रोल एक्ट एप्लीकेबल होता तो क्या दिया होता? स्टैंडर्ड रेंट। तो स्टैंडर्ड रेंट दिया नहीं है, मतलब रेंट कंट्रोल एक्ट एप्लीकेबल नहीं है। उन्होंने ये मकान पूरे साल खुद के रहने के लिए यूज किया, ऐसा लिखा है, राइट। बढ़िया मजा आ रहा है वहां पे, तो रहने के लिए यूज किया, कोई दिक्कत नहीं है, जुहू बीच पे रहो। अभी कहानी कौन सी लगेगी? अगर खुद के लिए रहने के लिए यूज किया तो एनएवी तो नील होने वाली है, एनएवी नील होने वाली है। INTEREST ON LOAN की DEDUCTION कैलकुलेट करेंगे हम। एक्सपेंसेस जो हमारे हुए, लोकल टैक्स कोई मतलब नहीं है, एनएवी नील है, एनएवी किससे पहले की बात है ये तो लोकल टैक्स तभी तो यूज है। तो रिपेयर का कोई मतलब नहीं, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम का कोई मतलब नहीं। पहले सवाल आपको बताते हैं। लोकल टैक्स है, रिपेयर है, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम है, ग्राउंड रेंट है, इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल है। उन्होंने इस मकान को बनाने के लिए क्या किया? लोन लिया। कितने का लिया? बारह लाख रुपए का लिया। और कब लिया? एक जनवरी दो हज़ार चौदह को लिया। तो मैं लिख देता हूं कि लोन की डेट क्या है? एक जनवरी दो हज़ार चौदह। क्लियर? हम जानते हैं कि जो प्रिकंस्ट्रक्शन पीरियड होता है वो क्या होता है? लोन की डेट से इकतीस मार्च, और वो कौन सी डेट से पहले की होगी? Preceding, preceding the date of construction complete, preceding the date of construction completed. तो लोन लेने की डेट है, लोन उन्होंने लिया जनवरी दो हज़ार चौदह में, इंटरेस्ट की रेट तय हो गई आपकी बारह अठारह परसेंट सालाना, और लिया है कंस्ट्रक्शन के लिए। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। INTEREST ON LOAN की DEDUCTION आपको केवल तब मिल रही है जब आपने लोन काय के लिए लिया है? कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है। आप कहोगे घर में लड़की की शादी है उसके लिए लोन लिया तो उसकी DEDUCTION नहीं मिलती है। अब यहाँ पे लिखा है कि कंस्ट्रक्शन इसका कंप्लीट कब हुआ है? इकतीस मार्च सत्रह को, राइट। कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट नोट कर लेते हैं, इकतीस मार्च सत्रह। अब आगे देखिए, चार लाख रुपए इस बारह लाख रुपए के लोन में से प्रीवियस ईयर से पहले चुका दिए हैं, राइट। अगर प्रीवियस ईयर से पहले आप चार लाख रुपए चुका दोगे बारह लाख रुपए के लोन में से, तो प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग कितना अमाउंट रह गया? आठ लाख रुपए। भाई प्रीवियस आपने लोन लिया बारह लाख रुपए का, राइट। कब लिया? जनवरी दो हज़ार चौदह में, अठारह परसेंट की रेट से। कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ इसका इकतीस मार्च सत्रह को, चार लाख रुपए प्रीवियस ईयर से पहले चुका दिए, तो प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग तो आठ लाख की रह गई ना। तो प्रीवियस ईयर का जो इंटरेस्ट है वो कितने रुपए पे कैलकुलेट होने वाला है? आठ लाख रुपए पे, ध्यान रखना। अच्छा, कैलकुलेट करो taxable income from house property assessment year दो हज़ार बीस से दो हज़ार इक्कीस के लिए। ये एक कंडीशन है, पहले एक कंडीशन सोल्व करेंगे, नीचे दूसरी कंडीशन है वो दूसरा सवाल बना देगी। क्लियर?
तो देखिए इन दिस कैसे ये सवाल सोल्व होगा। तो मैंने प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड के लिए यहाँ पे लोन की डेट लिख दी आपके लिए और कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट लिख दी। अभी मैंने आपको सिखाया है कि जो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होता है, इन शॉर्ट जिसको हम पीसीपी बोलते हैं, वो आपका लोन लेने की डेट से 31 मार्च होता है, जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट से जस्ट पहले का होता है, राइट। जो हमारा प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होता है लोन लेने की डेट से 31 मार्च, जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने की डेट से जस्ट पहले का होता है। तो कंस्ट्रक्शन मेरा कंप्लीट कब हुआ? 31 मार्च 17 को, तो उससे पहले की 31 मार्च क्या होगी? 31 मार्च 16। क्लियर? तो मैं यहाँ लिख देता हूँ प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड हो गया मेरा एक एक चौदह से 31 मार्च 16, राइट? Is that okay? अभी क्योंकि ये सेल्फ OCCUPIED के केस में हम इसको सोल्व कर रहे हैं तो एन ए वी मैंने नील लिख दिया। अभी इसका INTEREST ON LOAN मुझे लेस करना है, deduction under section 24 sub section B, INTEREST ON LOAN कैसे कैलकुलेट होगी? Full of the previous year, full of the previous year plus one upon five of the pre construction period, one upon five of pre construction period. तो प्रीवियस ईयर की तो अभी हम लोगों ने देखा था कि जितना प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग अमाउंट उस पर निकलेगी, तो 18% से निकलेगी, तो ये, ये आ जाती है आपकी one lakh forty four thousand, right, one lakh forty four thousand. और फिर इसके बाद one upon five of pre construction period से रिलेटेड बात है। तो यहाँ पर पहले आप डिटरमाइन करें कि प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट कितनी होगी। जैसे जनवरी 14 से मार्च 16 तक कितना टाइम हो गया आपका? जनवरी 14 से अगर मैं कैलेंडर ईयर वाइज लेके चलूँ या फाइनेंशियल ईयर वाइज लो, कोई दिक्कत नहीं है। 31 मार्च 14 तक मैं फाइनेंशियल ईयर ले रहा हूँ, तो 2014 में तो 3 महीने रह गए, और 2015 में 12 महीने, और 2016 में पूरे 12 महीने, टोटल 27 मंथ्स हो गए। क्लियर? 31 मार्च 2014 तक 3 मंथ्स रह गए थे हमारे, 31 मार्च 2015 तक पूरे 12 मंथ्स, 31 मार्च 2016 तक पूरे 12 मंथ्स। जैसे आप कैलकुलेट करना चाहो वैसे कैलकुलेट करो, मंथ्स कैलकुलेट करने हैं यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो it comes to 27 months. Any problem up to this? No. अब देखिए इन दिस, तो ये मैं ले रहा हूँ 31 मार्च 14 को, 31 मार्च 15 को, 31 मार्च 16 को, ठीक है। तो यहाँ तक आपके जो है टोटल 27 मंथ्स हो गए। तो 27 मंथ्स की हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, और इसका बेनिफिट हम कब देंगे? 5 साल में देंगे। कौन से 5 साल होंगे वो?
जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने वाला ईयर छोड़ दो, वो तो अपने आप में ही इकतीस मार्च सत्रह को जब कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है तो ख़त्म हो गया वहाँ पे फाइनेंशियल ईयर। तो आपका कौन सा आ रहा है? सत्रह, अठारह अठारह, उन्नीस उन्नीस, बीस बीस, इक्कीस इक्कीस, बाईस। तो इसमें आपका असेसमेंट ईयर ये वाला आ गया, तो आपको इसकी deduction मिलेगी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट की। तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की इंटरेस्ट तो हम पूरे लोन के अमाउंट पे कैलकुलेट करेंगे ना। पूरा लोन का अमाउंट कितना था?
बारह लाख।
बारह लाख रुपए था, जिस पर अठारह परसेंट आप कैलकुलेट करो और कितने से सत्ताईस महीने की कैलकुलेट करो।
दो लाख
इस क्योंकि इंटरेस्ट की रेट पर एनम है तो मुझे ट्वेंटी सेवन मंथ्स को ट्वेल्व से डिवाइड देना पड़ेगा। ये आ जाएगा आपका four lakh eighty six thousand, right, four lakh eighty six thousand. इसके वन अपॉन फाइव का बेनिफिट इन फाइव ईयर्स में मिलना है, तो इसका वन अपॉन फाइव आप कैलकुलेट कर लीजिए, four lakh eighty six thousand का, four lakh eighty six thousand का, तो ninety seven thousand two hundred.
ninety
हाँ,
yes sir.
इन दोनों को ऐड करिए तो आपका कितना हो गया ये two lakh forty one thousand two hundred.
Forty one thousand two hundred.
अच्छा, ये लोन कब लिया था आपने? अप्रैल 2014 को। तो लोन लिया आपने अप्रैल 2014 को, मतलब जनवरी 2014 को, सॉरी।
जनवरी दो हज़ार
तो लोन लेने की डेट कब है? फर्स्ट अप्रैल 1999 के बाद। तो लिमिट हमारी जो INTEREST ON LOAN की होगी वो दो लाख रुपए होगी। अगर लोन अप्रैल 1999 से पहले लिया होता तो लिमिट तीस हज़ार रुपये होती। लोन कब लिया आपने? आपने अप्रैल 1999 को लिया हो या उसके बाद लिया हो तो लिमिट होती है दो लाख रुपए, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर आपका जो है ये अमाउंट मेरे को कंपेयर करना पड़ेगा two lakh forty one thousand two hundred और लिमिट दो लाख रुपए, तो केवल दो लाख रुपए तक की लिमिट है। अगर ये अब जैसे इन दोनों में कम कितना है आपका टू लाख रुपीस, क्योंकि दो लाख रुपए लिमिट है और ये अमाउंट आपका कैलकुलेट किया हुआ उससे ज़्यादा बैठ रहा है, ठीक है ना, तो आपको deduction दो लाख रुपए की मिलेगी। क्लियर? अगर कैलकुलेट किया हुआ अमाउंट डेढ़ लाख रुपए होता, अगर कैलकुलेट किया हुआ अमाउंट डेढ़ लाख रुपए होता, ये two forty one two hundred है, इसकी जगह पे डेढ़ लाख होता, डेढ़ लाख और दो लाख दोनों में कम कितना होता? डेढ़ लाख, तो वो deduction मिलती। क्लियर? मतलब अगर कैलकुलेटेड अमाउंट एक्सीड कर जाता है तो फिर आपको दो लाख से ज़्यादा की deduction नहीं मिलेगी। तो ये आपका हो गया लॉस फ्रॉम house property दो लाख रुपए, ठीक है। ये एक बात हो गई।
अब बात भाई सेल्फ OCCUPIED के केस में तो सीख ली हमने। अब अगर इस HOUSE PROPERTY को किराए पर उठा दिया गया होता तो फिर हमारा कैसे सवाल सोल्व होता? वो उसमें सेकंड पॉइंट पूछा भी है कि अगर हमने HOUSE PROPERTY को किराए पर उठा दिया पैंतीस सौ रुपये महीने पे, तो फिर हम TAXABLE INCOME कैसे कैलकुलेट करेंगे? ठीक है, चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। कैसे कैलकुलेट करेंगे? अगर हमने HOUSE PROPERTY को किराए पर उठा दिया तो म्यूनसिपल वैल्यू तो हमारे पास है,
Thirty thousand.
if let out, if let out at the rate thirty five hundred per month, तो मुझे पहले जी ए वी निकालना पड़ेगा। तो जी ए वी डिटरमाइन करेंगे, higher of M V, F R and A R, क्योंकि रेंट कंट्रोल एक्ट अप्लाई नहीं है। तो एम वी कितना है मेरा?
Thirty thousand.
Thirty thousand municipal valuation, F R कितना है?
Twenty six thousand.
Twenty six thousand, और ए आर कितना है?
बयालीस।
Forty two thousand. Forty two thousand कैसे आया? थर्टी फाइव हंड्रेड को ट्वेल्व में मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, फोर्टी टू थाउजेंड आ गया। तो इसका इन तीनों अमाउंट्स का हायर मेरा जी ए वी कितना हो गया?
बयालीस।
फोर्टी टू थाउजेंड। इसमें से मुझे लेस क्या करना है? लोकल टैक्सेस या म्यूनसिपल टैक्स जो कितना दे रखा है वहाँ पर, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, इसको लेस कर दो, तो नेट एनुअल वैल्यू कितनी आ गई?
पैंतालीस सौ। सैंतीस हज़ार पाँच सौ।
Thirty seven thousand five hundred. फिर इसके बाद मुझे क्या लेस करना पड़ेगा?
तीस परसेंट
डिडक्शंस।
Thirty percent of
DEDUCTION कौन कौन सी? सबसे पहली एक standard DEDUCTION, DEDUCTION under section twenty four. तो सबसे पहली हमारी स्टैंडर्ड DEDUCTION जो ट्वेंटी फोर ए में आती है, एन ए वी का तीस परसेंट, तो स्टैंडर्ड DEDUCTION हम लिख देते हैं इसको thirty percent of thirty seven thousand five hundred. इसका थर्टी परसेंट कैलकुलेट करो,
ग्यारह हज़ार दो सौ पचास।
इलेवन टू फाइव ज़ीरो। और, uh, INTEREST ON LOAN की DEDUCTION वो वही रहेगी जो कैलकुलेट की थी आपने, two lakh forty one thousand two hundred. इसको अब आप कंपेयर नहीं करोगे, कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। कंपेयर केवल कब करते हैं? जब सेल्फ OCCUPIED होता है, ठीक है। तो मैं इसको two lakh forty one thousand two hundred लिख देता हूँ। ये दोनों अमाउंट इसमें से लेस कर दो, तो फिर आपका जो है, अ, TAXABLE INCOME आ जाएगी, माइनस में आएगी, इसमें भी लॉस आ रहा है, कितना आ रहा है?
सर दो लाख चौदह हज़ार नौ सौ पचास।
Two one four nine five zero, this is the loss, right. एक, अ, बहुत ही स्मॉल और ब्रीफ रिकैप केवल आप सुन सकते हैं कि अगर HOUSE PROPERTY आपकी सेल्फ OCCUPIED है तो INTEREST ON LOAN को लिमिट होती है उसकी कि तीस हज़ार रुपये या फिर दो लाख रुपए। Loan taken before April one nineteen ninety nine तो तीस हज़ार, आफ्टर में दो लाख। और कोई लिमिट नहीं होती अगर HOUSE PROPERTY आपने किराए पर उठाई है तो, राइट। पूरी जितनी भी INTEREST ON LOAN calculate करके आ रही है वो आपकी डिडक्टेबल हो जाएगी। एक इंपॉर्टेंट बात और हो गई कि साहब INTEREST ON LOAN calculate करने का प्रोसीजर क्या रहेगा कि full of the previous year plus one upon five of pre construction period, ठीक है। और लिमिट और लोन काय के लिए लिया हुआ आपने, PURCHASE, CONSTRUCTION और REPAIR। तो यहाँ से एक एक्सेप्शन और आ गई कि जो काय पे लागू होगी आपकी, कि अगर आपने REPAIR के लिए लिया है या फिर CONSTRUCTION आपका लोन लेने से पाँच फाइनेंशियल ईयर में, लोन लेने वाले ईयर को छोड़कर बात के पाँच फाइनेंशियल ईयर में कंप्लीट नहीं हुआ है, राइट, तो फिर INTEREST ON LOAN की जो लिमिट है वो तीस हज़ार ही रहेगी, राइट। इवन इफ आपने लोन लिया हो अप्रैल वन नाइनटीन नाइन्टी नाइन के बाद भी क्यों ना, राइट। तो इस DEDUCTION का पूरा कॉन्सेप्ट यूज़ करते हुए आप लोग टैक्स, जो taxable income from HOUSE PROPERTY को निकालने के सवाल आप कर सकते हैं, right. Thank you so much for watching.